अब चलिए देख लेते हैं सोम बार के दिन क्या है मेड़ कैफ निफ्टी का एक्सपारी है तो मेड़ कैफ निफ्टी के अंदर जीरो टू हीरो का सेटप कौन सा लेवल से बनेगा गपप पर एंट्री कैसे लेना है और फ्लैट ऑपनिंग पर एंट्री कैसे लेना है कहां पर हमें call buy करना है कहां पर हमें put buy करना है और कहां पर हमें trade को avoid करना है सभी जी जोगों जानने के लिए आपनों वीडियो में तक बने रहें तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं mid cap 50 का चार्ट है और यहां पर जो हमारा एक trend line बन गया रही है आप लोग दो बार तीन बार आप लोग देख सकते हैं यहां पर और जो नीची के दरब जो support है वो है 12,096 का जो की important support है जब तक यह trend line यहां पर breakout नहीं कर जाती है तब तक आप लोगों को यहां पर call के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है क्योंकि आप लोग logic दिख सकते हैं यह जो हमारा trend भी बनके आ रही है downtrend बनके आ रही है जो कि आप लोगों के सामने है चार्ट देखिए market के अंदर तुक्का बाजी करने से कोई फैदा नहीं है जब तक आप लोग logic को नहीं समझोगे market के अंदर एक रुपई या भी नहीं बना पाओगे यह मेरा challenge है life proof आप लोगों के सामने है अब हमें सोंबार के दिन किस तरीके से कामकाज करना है आप लोग वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना जिन लोगों को मेरा वीडियो परी रहती है सच्चाई सुन करके तो देखिए जिन लोगों की फटती है मैं तो कहता हूँ आप लोग बिल्कुल भी ना देखे क्योंकि आप लोग यहाँ पर सिर्फ टाइम पास करने आये हो आप लोगों मैंसे कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी फटी परी रहती है अब चलो ब का कंसलिडेट करती है और उसके बाद ये रेंज जिस सैड भी ब्रेकाउट या फिर ब्रेकडाउन कर जाती है आप लोग यहाँ पर अपना ट्रेड को प्लान कर सकते हैं अब मालों कि अगर सोम बार के दिन मीड कैफ निफ्टी इस लेवल के उपर गैप अपनिंग ले लेत जाती है और यह जो पहले का हाई होगा अगेन इस हाई को यहाँ पर ब्रेकाउट कर देती है तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल वाई कर सकते हैं और टार्गेट आप लोगों का यहाँ पर 40 से लेकरके 80 पंड तक का रह सकता है दूसरा कंडिशन क्या होगी गैप अप पर सेफ कॉल वाई कर सकते हैं और टार्गेट आप लोगों का यहाँ पर 25 से लेकरके 50 पंड तक का रह सकता है तीसरा कंडिशन क्या होगी गैप अप ओपनिंग लेने के बाद जो पहला 30 मिनट का केंडल होगा याने की बुलिस केंडल होगा जब नेक्ट केंडल इसके हाई को यहाँ पर प्रेक आउट कर देती है और इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग दे देती है तब तो आप लोग यहाँ पर सेफ कॉल वाई कर सकते हैं और टार्गेट आप लोगों का यहाँ पर 30 से लेकरके 60 पंड तक का रह सकता है अब मालों की अगर 100 बार के दिन मिट गाफ न 70 का अगर इस लेवल के नीचे गैब डाउन खुलती है तो आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल भी हर बड़ी की अंदर फुट की एंट्री नहीं लेना है यहाँ पर पुट की एंट्री कैसे लेना है गैब डान खुलने के बाद जो पहला 45 मिनट का केंडल होगा याने की पियरी सकेंडल होगा जब नेक्ट केंडल इसके लोग को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है तब आप लोग यहाँ पर से पुट बाई कर सकते हैं और टार्गेट आप लोगों का यहाँ पर 25 से लेकर के 50 पैंट तक का रह सकता है दूसरा कंडिशन क्या होगी गैब डन ख करती है और उसके बाद जब यहाँ पर ब्रेकडाउन कर जाती है तब लोग यहाँ पर से पुट बाई कर सकते हैं और टार्गेट आप लोगों का यहाँ पर 25 से लेकर के 60 पैंट तक का रह सकता है तीसरा कंडिशन यहाँ पर क्या होगी गैब डन खुलने के बाद जब इस से लेकर के 60 पैंट तक का रह सकता है अब चलो बात कर लेते हैं जीरो टू हीरो कॉल का तो बिल्कुल कान खोल करके सुल लेना बारा बज़े से लेकर के दो बज़े के बीच में 12,225 के लेवल पर मिलती है मेट गैफ निफ्टी और जो प्रीमियम आप लोगों को यहाँ पर पर मिलती है मेट गैफ निफ्टी और जो प्रीमियम आप लोगों को यहाँ पर 10 से लेकर के 18 रुपे तक की दिखाए दे उसे आप लोग जीरो टू हीरो कॉल के लिए प्लान कर सकते हैं और टार्गेट आप लोगों का यहाँ पर डबल डिपल रह सकता है